अभी सुबह से लगाता शिकायतें आ रही हैं केवल मैनपुरी लोग सबा की शिकायतें नहीं हैं बलकि रामपुर विधान सबा में जिस दिन से हम लोग बोट मांग करके आयें जिस दिन शुरुआत हुई हैं उस दिन से प्रसासन लगा हुआ है कि बोट ना पढ़ आये बोट ना पढ़ने के सब तरीके अपना जा रहे हैं मैं जब वहां रामपुर गया हर चौराई पर हर सड़क पर पुलिस बड़े संख्या में खड़ी थी मुझे लगा कि ये पुलिस इसलिए खड़ी है कि सुरक्षा का इंतजाम कर रही है लेकिन जब सबाह इस तरह पे हम लोग पहुँचे हैं तब ये पता लगा कि वहां पर लोग ना आ जाये सबाह में इसलिए पुलिस लगी हुई है कर रात को परत्यासी को खुद बैठना बड़ा धरने पर और ये मांग करनी पड़ी कि यहां की पुलिस फेर इलेक्शन नहीं करा सकती है फौज को लगा देना चीए अगर ये अविस्वास पुलिस पर आएगा परसासन पर आएगा तो आप क्या उम्मीद करोगे लोगतन कैसे बचपाएगा क्योंकि जो बहार की फोर्स आती है उसको गाइट करने वाले तो परसासन की लोग होती है मैंपुरी की मैंने बताया कि पहले दिन से परसासन इस कोशिच मेड़ा कि बोट कैसे रोका जाए और पांट सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं उनके गाउं में कोई फोर्स नहीं जा रही आखिर कार मैं यह जानना चाहता हूँ जो बहार की फोर्स आ रही है उसे ब्रीफिंग क्या हो रही है क्या ब्रीफिंग यह हो रही है कि समाजादी पार्टी के ये चिन्नित गाउं इनमें जाएए आप इनको डराइए धमकाईए भाषा का गलत इस्तिमाल करिए ऐसी भाषा हैं इस्तिमाल की जारी जो मैं आप से शेर भी नहीं कर सकता वो भाषा बूली जा रही है और सुबह से शिकायत कर रहे हैं कहीं जो मैंपुरी में हैं कुछ बूत कुछ करेल में हैं जो मदादा समाजादी पार्टी के गए उनके साथ मार पीट हुई है कुछ लोगों को गाउं से नहीं निकलने दिया जा रहा है हमारी आफिस के लोग अगर जिलादीकारी को फोन मिला है तो जिलादीकारी अपना सي योजजु अपने चपरास जी को देए के चले अगए ये कहांसे विवस्था आगई कि आप अपना मॉबायल सी योजी एक अपने किसी को देए के चले जाएंगे और आप वादी नहीं करना चाहते हैं आखिसकार ये परसाशन, बोट किसके लिए डलवाना चाहता है लेकिन मैं जानता हूँ ये मेनपुरी, नीता जी का घर, छेत्र और यहां से नीता जी, राजनीत करते करते राजनीत की उचाईयों पर पहुँचे है ये जितना कुछ सड़क, बिजली, पानी, पुल या स्वास की सेवा हैं या तमाम इंतजाम जो दिखाई दे रहे हैं वो सब नीता जी के कराय हुए हैं भारते जनता पार्टी का या कुछ नहीं है इसलिए उन्हें उधार का परत्यासी लिया उनके पास अपना ऐसा परत्यासी नहीं था कि नीता जी की भावना का और नीता जी के पक्षम जो मद्दान होने जा रहा है उसको रोक सकें और आज भी बड़ी संख्या में मेंपुरी के लोग समाजादी पार्टी और नीता जी को याद करकर एक एक बोट डाल लें